जय हिंद दोस्तों, सभी को जोहार। मैं सब इंस्पेक्टर KP Singh, आपका दोस्त, आपका होस्ट, आप सबों का Study4Goals में स्वागत करता हूं। देखिए दोस्त, आपके पास कोई ऐसा सपना होना चाहिए जिसके लिए आपको हर सुबह उठने का इंतज़ार हो। जी हाँ दोस्तों, वही सपना, वही थीम, वही मोटिवेशन मैं लेकर के आज आप लोग आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ, जिसका नाम है झारखंड झारखंड उत्पाद सिपाही 2023। यहाँ पे हम कंप्लीट नागपुरी झारखंड उत्पाद सिपाही जो एक्साइज कांस्टेबल की जो नागपुरी का जो सिलेबस है, जो नोटिफिकेशन है, इस सारी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। और ये मेरी पहली क्लास है, इससे संबंधित सारे क्लास आपको Study4Goals से मिलेंगे, जो कि एक आपको एक्साइज कांस्टेबल के सपने को साकार करने में मदद करेगा। आइए ये देख रहे हैं हम खाकी वर्दी का जुनून। जिनको भी खाकी वर्दी से जुनून है, जो भी एक्साइज कांस्टेबल बनना चाहते हैं, अपने कंधे पे आने वाले टाइम स्टार सजाना चाहते हैं, वो ज़रूर से ज़रूर जुड़ेंगे। यहाँ पर हम कंप्लीट नोटिफिकेशन की डिटेलिंग को चलिए समझते हैं। देखिए ये नोटिफिकेशन चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस को निकला था, जिसमें देखिए डायरेक्ट हम आते हैं क्या रिक्तियों की विवरणी पे। देखिए क्या है, एक्साइज कांस्टेबल में जो है जनरल सीट कितने हैं, टू थर्टी सेवन, आदिम जनजाति के लिए one forty eight, fifty seven, fifty, thirty two, fifty nine, मतलब अलग अलग वर्गों के लिए सीट है। टोटल सीट देखिएगा तो फाइव एटी थ्री, टोटल सीट कितने हैं, फाइव एटी थ्री है, जिसमें जनरल टू थर्टी सेवन है। फिर महिला भी देखिए, महिला भी रिजर्वेशन आपको दिया गया हुआ है, खेलकूद से संबंधित सीट दिए गए दिए गए हैं। तो इन सारे सीटों पे जो नोटिफिकेशन JSSC के द्वारा चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस को निकाल दी गई है। अब आइए हम इसमें हर एक चीज़ों को समझते हैं। देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा पे स्केल है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के तिरसठ हज़ार दो तक इनका वेतनमान है। अब क्या इसमें भारत के अंदर मान्यता प्राप्त शैक्षणिक स्थान से मैट्रिक परीक्षा होती है, जो भी टेंथ मैट्रिक पास आउट है वो भर पाएंगे। लेकिन आप सबों को मालूम है कि कंपटीशन क्या चीज़ होता है, तो जो डेप्थ रखेंगे, जो लोकल लैंग्वेज का सही से चुनाव करेंगे, जो नागपुरी चुनाव किए हैं, जो बेहतर स्कोर करेंगे, उनकी यहाँ चांसेस भागीदारी ज़्यादा हो जाएगी। देखिए उत्पाद सिपाही के लिए जैसे कि क्या है कि हाइट, जो आपका हाइट है जनरल के लिए 160 सेंटीमीटर है और सीना वो एटी, एटी वन सेंटीमीटर है। न्यूनतम देखिए अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 155 है और छाती जो है 79 है सीना। अत्यंत पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए 160 और 81 जनरल वाला ही मापदंड रखा गया है। अब महिला के लिए न्यूनतम 148 है और चेस्ट जो है मापा नहीं जाएगा, ठीक है। अब देखिए न्यूनतम 148 है महिला के लिए, तो याद रखिएगा मैं आपको बता दे रहा हूँ कि 160 सेंटीमीटर मतलब 5.2 इंच, ठीक है ना, 5 फीट 2 इंच के आसपास आपका ये 160 सेंटीमीटर आता है। और ये 81 सेंटीमीटर मैं बता रहा हूँ कि दरोगा में भी सेम फॉर्मेट था, हाइट 81 सेंटीमीटर था, लेकिन वहाँ मेंशन नहीं किया था। जब हम गए उस चीज़ पे, जब वो मेजरमेंट हो रहा था तो बताया गया कि फुला के 81 सेंटीमीटर है। तो जहाँ तक मुझे अनुभव है कि ये भी आपका जो है फुला करके 81 सेंटीमीटर आएगा, मतलब आप ईजी वे में इस कैटेगरी को आप पास आउट कर जाइएगा। बात ये फिजिकल सारे है, colour blindness, night blindness, hearing, stammering, ये सब भी चेक किया जाता है मेडिकल में। अब देखिए, अब यहाँ समझने वाली चीज़ें हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अधिकतम उम्र सीमा की जो गणना है एक आठ दो हज़ार अठारह से होगी, न्यूनतम एक आठ दो हज़ार तेईस। न्यूनतम एक आठ दो हज़ार तेईस मतलब अठारह साल हो जाना चाहिए इस, इस डेट तक, और साथ ही एक आठ दो हज़ार अठारह तक पच्चीस साल होनी चाहिए। मतलब आप क्या है कि आराम से आपको मतलब यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल रहा है। अठारह से आप देख रहे हैं, अठारह से जैसे अभी तेईस चल रहा है तो पाँच साल का आपको रिलैक्सेशन दिया गया है। अब दैट मीन्स आप ट्वेंटी फाइव टू थर्टी के बीच भी है तो आप eighty, twenty eight, twenty nine, thirty के आसपास भी है तो फॉर्म भर सकते हैं। एक आठ दो हज़ार अठारह तक आपकी पच्चीस साल होनी चाहिए मैक्सिमम। सेम चीज़ों को डिस्कस किया गया है। अब देखिए परीक्षा का स्वरूप। जी हाँ दोस्तों, जैसे मैं आपको मैं, मैं जिस पे हम बात करने आए हैं, सबसे पहले क्या है कि अब पैटर्न चेंज हो चुका है। शारीरिक दक्षता परीक्षा होगा, सेकेंड लिखित परीक्षा होगा, उसके बाद चिकित्सीय जांच होगी। तो शारीरिक दक्षता मतलब फिजिकल फिटनेस चाहिए इसमें, जो रनिंग से डिपेंड है। पहले आपका रन कराया जाएगा, उसके बाद एग्जाम की बात आएगी। तो रनिंग से संबंधित अगर आप यहाँ से जुड़ते हैं तो फिजिकल फिटनेस, कैसे रन करना है, कैसे स्टेमिना बढ़ाना है, क्या सुटेबल टाइमिंग है, क्या है, एवरीथिंग आपको यहाँ पे सब चीज़ आपको मिलेगा। आप डायरेक्ट जुड़ सकते हैं study for team goal management के साथ विथ के पी सर के साथ। देखिए अब लिखित परीक्षा में थोड़ा बहुत चेंजेस क्या किया गया है कि <clears throat> पहले साठ साठ क्वेश्चन थे, साठ हिंदी साठ इंग्लिश, लेकिन क्या है कि अब क्या अस्सी क्वेश्चन हिंदी के, चालीस क्वेश्चन आपके क्या ये कर दिए गए हैं अंग्रेजी के। अब इसमें पास करना बहुत बहुत ही आसान है। जी हाँ दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा जो भी एस सी और एस टी कैंडिडेट हैं वो टू थ्री हंड्रेड के आसपास सीट वैकेंट चला गया था ड्यू टू पास नहीं कर पाए थे पेपर वन में हिंदी इंग्लिश में, तो जिस वजह से अब हिंदी ज़्यादा है तो आप यहाँ पे पास करने की बाध्यता भी कम रहेगी, आराम से हिंदी में स्कोर करके पास किया सकता है। दोनों मिला करके आपका क्या है तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत दोनों मिला करके चाहिए। <clears throat> वन ट्वेंटी क्वेश्चन में thirty percent, thirty six question के आसपास आपको चाहिए, या फोर्टी क्वेश्चन मान के चलिए ना ऑन एन एवरेज आप। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब द्वितीय पेपर, पेपर वन क्वालिफाइंग है, इसका मार्क्स ऐड नहीं होगा। पेपर टू क्या है, पेपर टू है जनजातीय क्षेत्रीय भाषा, जिसमें हम किसकी बात करने वाले हैं, जिसे इसमें क्या, इसमें भी थोड़ा बहुत चेंजेस हुए हैं। हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, इससे पहले ये नहीं थे, ये तीनों को भी ऐड किया गया है। लेकिन हम मेरा स्पेशल ध्यान किस पे है, नागपुरी पे, जिसमें मैंने 297 स्कोर किया है आउट ऑफ 300 दरोगा में। तो सोचिए एक्साइज कांस्टेबल में क्यों नहीं 90 प्लस स्कोर जाएगा। तो ज़रूर से ज़रूर जो भी नागपुरी लिए हैं, ज़रूर से ज़रूर कोर्सेज से जुड़िए, आपका बेहतर स्कोर 100% आपका यहाँ पे आपको होगा। अब देखिए पेपर थ्री, ये आपका क्या है, पेपर टू हंड्रेड क्वेश्चन का है, ठीक है, थ्री हंड्रेड मार्क्स का। पेपर थ्री आपका देखिए सामान्य अध्ययन चालीस, झारखंड पचास, सामान्य विज्ञान बीस, सामान्य गणित दस कर दिया गया। ये आपका टोटल 120 क्वेश्चन किया गया है। दैट मीन्स देखिए यहाँ कंप्यूटर भी आपको नहीं पढ़ना है, रीजनिंग भी आपको नहीं पढ़ना है, मैथ सिर्फ टेन क्वेश्चन कर दिया गया, लेकिन झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान को बढ़ा दिया है, फिफ्टी क्वेश्चन देख रहे हैं। ये कितना इंपॉर्टेंट सेक्शन है, तो चिंता मत कीजिए, यहाँ पे हम आपको झारखंड से भी संबंधित बहुत सारे क्लास आपको कराएंगे। तो सामान्य अध्ययन फोर्टी क्वेश्चन, झारखंड से पचास क्वेश्चन, विज्ञान बीस या गणित से दस क्वेश्चन है।
ठीक है, ये पेपर आपका तीन हो गया। तो paper two hundred question, paper two one twenty two question, इसमें तीन सौ मार्क्स पेपर टू में और पेपर थ्री में एक सौ बीस या तीन सौ साठ, मतलब छः सौ साठ पे आपका टोटल मार्क्स निर्धारित होगा कि टोटल आपको जॉब सिलेक्शन होगा कि किस क्या कट ऑफ रहेगा, यही छः सौ साठ के आधार पर डिसाइडेड होगा। अब चलिए, अब हम क्या है नागपुरी, इसमें क्या है इतने लैंग्वेज पे हम बात नहीं करेंगे, किस पे बात करना इतनी सारी लैंग्वेज में मेरा क्या थीम है नागपुरी, नागपुरी के लिए क्या है तो नागपुरी को देखिए दोस्तों, नागपुरी व्याकरण से वर्ण, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, विशेषण, क्रिया विशेषण, कारक, काल धातु, क्रिया, अव्यय, विपरीतार्थक शब्द, अनेकार्थक शब्द, उपसर्ग प्रत्यय, समास, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, वाक्य शुद्धि, ये सारे व्याकरण आपके व्याकरण में है। नागपुरी शिष्ट साहित्य से मंजर भाग टू पढ़ना है किसका, तो शकुंतला मिश्र, डॉक्टर उमेश नंद तिवारी के द्वारा जो लिखा हुआ है उनको पढ़ना है। नागपुरी लोक साहित्य से क्या, लोकगीत, लोककथा, कहावत, पहेली, मुहावरे, ये सभी पढ़ना है। तो इसका बेहतरीन कंटेंट आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर भी मिलेगा और साथ ही मॉडल क्वेश्चन मिलेगा और बेहतरीन समझ, बेहतरीन प्रेजेंटेशन आपके समक्ष लेकर के आया हूँ। ये कंप्लीट नागपुरी याद रखिएगा, complete Nagpuri by KP sir. तो ज़रूर जुड़िए क्योंकि नागपुरी में मैंने बहुत ही अच्छा स्कोर किया है और आशा करता हूं कि आप भी मेरे जरिए एक बेहतर स्कोर करेंगे और अपने सपने को साकार कीजिएगा, कंधे पर स्टार जरूर सजाइएगा। याद रखिए झारखंड उत्पाद से कंप्लीट नागपुरी देख रहे हैं, complete video lectures, complete hand written notes, topic wise sectional test, विगत वर्षों के papers, ten plus mock test, doubt clearance WhatsApp group, सब चीज़ आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। पेपर टू का नागपुरी भाषा का महाअभ्यास जो है टेलीग्राम चैनल पे चला, चला, चलाया जा रहा है, तो टेलीग्राम चैनल से भी जरूर आप जुड़ेंगे। Study4Goals के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास हर रोज सवा आठ बजे कराया, कराया जाता है, पीडीएफ दिया जाता है, वीडियो दिया जाता है, समसामयिक अपडेट भी आपको यहाँ पर मिलता है सचिवालय में। साथ ही फ्री मॉक टेस्ट यहाँ पे हर रोज Study4Goals पे लगता है, सात ए एम खोरठा के लिए, दस बजे नागपुरी के लिए, जो मेरे Study4Goals management के द्वारा तैयार किया गया है, two P M G S paper one fifty question उसको लेकर के। तेईस अप्रैल से निःशुल्क उपलब्ध, देखिए ये आपका तेईस अप्रैल से Study4Goals की एक अलग मुहिम है जिसके जरिए आप करंट अफेयर्स को अप टू डेट हो सकते हैं, आपके लिए बर्डन नहीं होगा एग्जाम टाइम में, आप अप टू डेट चलते रहिएगा, इसके लिए ये आपके लिए निःशुल्क किया गया है Study4Goals मुहिम के साइड। और याद रखिएगा झारखंड करंट अफेयर्स सिर्फ दस रुपये में आपको दिया जा रहा है, टू थाउजेंड प्रश्नों के महाअभ्यास। पेपर थ्री सामान्य अध्ययन जो है फिफ्टी फुल लेंथ टेस्ट, विगत वर्षों के प्रश्न पत्र, गणित एवं रीजनिंग का सॉल्यूशन विशेषज्ञों द्वारा संकलित आपका जैसे पेपर थ्री भी आपको दिया जा रहा है। अगर पेपर थ्री से जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ भी आप जुड़ सकते हैं। झारखंड सामान्य महाअभ्यास है जिसमें hundred plus sets, topic wise sectional test, विगत वर्षों के प्रश्न दिए जा रहे हैं। झारखंड सम, झारखंड सामान्य अध्ययन भी दिया जा रहा है, complete video lecture, chapter wise sectional test, hand written PDF notes, ये सारे चीज़ आपको मतलब यहाँ पे दिए जा रहे हैं, जिससे आप बेहतर तैयारी अपने आप को कर सकते हैं। देखिए स्टडी फॉर ये आपका कंप्लीट नागपुरी झारखंड सचिवालय के लिए है। Study for fifty full length mock test bilingual bilingual आपका कर दिया गया है इसमें पेपर थ्री के लिए। हम्म, याद रखिएगा दोस्तों, जो आपका एग्ज़ाम का जो पैटर्न है, जो अब ये झारखंड उत्पाद सिपाही देख रहे हैं, तो इसके लिए अभी समय नहीं है, अब से आपको लग जाना है, साथ ही फिजिकल करते रहना होगा, क्योंकि देखिए शारीरिक दक्षता जो आप देख रहे हैं, शारीरिक दक्षता दिया गया जुलाई से सितंबर। शारीरिक दक्षता कब है इसकी, जो फिजिकल रनिंग होगी जुलाई से सितंबर में होगी, जुलाई से सितंबर में होगी आपकी, ठीक है। और लिखित परीक्षा क्या है, नवंबर में, नवंबर में इसका लिखित परीक्षा हो जाएगा नवंबर में। तो देखिए जो इसमें क्लियरिफाई करेंगे वही इसमें बैठ पाएंगे। तो आपके सबसे पहला प्रायोरिटी ये होना चाहिए फिजिकल, जिसमें हम आपको टिप्स बताएंगे, और साथ ही कोर्सेज में इनरोल होकर के आपका कोर्सेज भी चलते रहेगा। नवंबर से पहले आपका कोर्सेज ये एग्जाम से पहले कंप्लीट हो जाएगा, बहुत ही बेहतरीन ढंग से फुल्ली एग्जाम ओरिएंटेशन। जो भी क्वेश्चन जो भी कराऊंगा, देखिए आजकल के टाइम में दोस्तों जान के रखिए कि पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या नहीं पढ़ना। अगर इस चीज़ को आप समझ गए तो समझिए आप औरों से अलग हैं, आप बाजी मार गए, आप अपने कंधों पर स्टार सजा लीजिएगा। तो जो अभी मई महीना चल रहा है, मई एंडिंग है, जून जुलाई, जुलाई से अगर जुलाई तो सितंबर है तो मिड जुलाई से मानते हैं तो आपके पास मतलब मान के चलिए जून जुलाई मतलब one and half, one point five मतलब वन एंड हाफ मतलब फोर्टी फाइव डेज के आसपास आप मान के चलिए आपके पास टाइम है, अगर पंद्रह जुलाई से भी स्टार्ट होता है तो that means क्या है, इसमें आपको अपने आप को झोंक देना, आप कंटिन्यूसली आपको रनिंग करते रहना है, जिससे कि आप यहाँ से क्वालिफाई कर जाएं। उसके बाद इसमें नागपुरी के द्वारा हम देखिए आपको कैसे मंजिल तक पहुँचाते हैं, ठीक है। तो बस जिस सपने की आपको तलाश थी वो सपना मिल गया दोस्तों। अब सोना नहीं है, खोना नहीं है, जी जान झोंक देना है, ठीक है ना। एकदम सॉफ्ट जोन से बाहर आइए। वो बोलते हैं ना कि अगर सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना भी होगा, और सूरज जितना जलना भी होगा, सूरज जैसा बनना है तो क्या है, सूरज जितना जलना भी होगा। और मिट्टी का बर्तन पकता है तब जा कर के धुन पे खूब खनकता है, पकता है तभी खनकता है। इसलिए अभी से मेहनत में लग जाइए, जी जान से जुड़े रहिए और अपने लक्ष्य को हासिल कीजिए। जय हिंद, सभी को जोहार।